फिर से स्वागत है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Mankibaat कार्यक्रम में नारी शक्ति के सामर्थ्य की जमकर प्रशंसा की और कहा कि महिलाओं के नेतृत्व वाले विकास के विजन के साथ देश लगातार आगे बढ़ रहा है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Mankibaat कार्यक्रम में नारी शक्ति के सामर्थ्य की जमकर प्रशंसा की। प्रधानमंत्री ने महान संत meerabai को नमन करते हुए देश भर के लोगों के लिए उनको एक प्रेरणा शक्ति बताया।
आज जीवन का कोई ऐसा क्षेत्र नहीं जहाँ हमें नारी शक्ति का सामर्थ्य देखने को नहीं मिल रहा हो। इस दौर में जब हर तरफ उनकी उपलब्धियों को सराहा जा रहा है, तो हमें भक्ति की शक्ति को दिखाने वाली एक ऐसी महिला संत को भी याद रखना है जिसका नाम इतिहास के सुनहरे पन्नों में दर्ज है। देश इस वर्ष महान संत meerabai की 525वीं जन्म जयंती मना रहा है। वो देश भर के लोगों के लिए कई वजहों से एक प्रेरणा शक्ति रही है।
प्रधानमंत्री ने रूढ़िवादी धारणाओं के खिलाफ meerabai के संघर्षों की सराहना करते हुए कहा कि एक संत के रूप में वे हम सबको प्रेरित करती हैं। देश की माताओं, बहनों और बेटियों के लिए meerabai आज भी प्रेरणा पुंज हैं।
देश की माताओं, बहनों और बेटियों के लिए meerabai आज भी प्रेरणा पुंज है। उस कालखंड में भी उन्होंने अपने भीतर की आवाज को ही सुना और रूढ़िवादी धारणाओं के खिलाफ खड़ी हुई। एक संत के रूप में भी वे हम सबको प्रेरित करती हैं। वे भारतीय समाज और संस्कृति को तब सशक्त करने के लिए आगे आई जब देश कई प्रकार के हमले झेल रहा था। सरलता और सादगी में कितनी शक्ति होती है, ये हमें meerabai के जीवन काल से पता चलता है। मैं संत meerabai को नमन करता हूँ।
देश की महिलाओं को सशक्त, समृद्ध और आत्मनिर्भर बनाने की दिशा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पूरी प्रतिबद्धता के साथ जुटे रहते हैं, जिससे भारत महिलाओं के नेतृत्व वाले विकास के विजन के साथ लगातार आगे बढ़ रहा है। Bureau report, DD News.
और दिल्ली के त्रिवेणी कला संगम में चल रहे टेरा फेस्ट ने एक बार फिर ये।